हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है coreldraw में four color separation को कैसे करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, एक नया फाइल लेता हूँ, फाइल में आता हूँ, न्यू फाइल बोल दिया मैंने। सो अभी देखो इधर क्या है, प्राइमरी कलर मोड को क्या है इधर सी एम ओ के रख के इसको क्या है ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ऐसे एक, एक पेज आ गया। अभी इसको थोड़ा जूम किया मैंने। इससे पहले भी मैंने क्या है एक हाफ टोन पैटर्न यूज़ करके आपको four color separation कैसे करना है उसके बारे में बताया है। लेकिन उसमें क्या होता है, जो भी रिजल्ट आता है वो पिक्सल में आता है, यानी बिटमैप में आता है। लेकिन अभी जो coreldraw में जिस मेथड से मैं बताने जा रहा हूँ वो क्या है, पॉइंटिलाइजर है। इसमें आपको क्या है वेक्टर में आ जाता है। सो, अभी देखो इधर क्या है कि इमेज इंपोर्ट कर लेता हूँ। माउस आप क्या करो इधर राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलो आप, एक इमेज लेता हूँ। अभी देखो ये क्या है एडिटेड इमेज है, इसका बैकग्राउंड अभी नहीं है। सो, ऐसे एक इमेज लिया मैंने। इमेज लेने के बाद अभी के लिए क्या है कुछ कलर सेपरेशन करने के लिए इधर क्या है एक कंट्रोल से ऐसे एक बॉक्स लिया मैंने, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ले आए, कंट्रोल को होल्ड करके ऐसे नीचे लेके राइट क्लिक करता हूँ। इसको आप कंट्रोल आर बोलो आप, तो देखो ऐसा हो गया। अभी इसको सेलेक्ट करके इसको क्या है सयान कलर देता हूँ और इसको क्या है एक मजेंटा दिया मैंने, और इधर क्या है येलो देना है आपको, और ये क्या है ब्लैक देना है। सो अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करके इसका जो आउटलाइन है इसको रिमूव करता हूँ। राइट क्लिक करके इधर क्या है सेट आउटलाइन कलर बोलो आप, तो आउटलाइन रिमूव हो गया। सो इतना होने के बाद अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए थोड़ा राइट की तरफ लेना है आपको, लेके इधर माउस राइट क्लिक करता हूँ तो और एक कॉपी बन गया। कंट्रोल आर बोलता हूँ तो देखो अभी रिपीट हो गया। ओके, सो अभी इसमें मैं क्या करता हूँ, इसमें जो ऊपर के तीन है इसको डिलीट कर देता हूँ, यानी ब्लैक एक ही रखा है मैंने इधर। सो इधर क्या है येलो एक ही आपको रखना है, तो येलो आ गया। अभी इसमें आपको क्या करना है, सिर्फ मजेंटा रखना है आपको, और इधर क्या है सिर्फ सयान कलर को आपको रखना है। देखो अभी ऐसे लिया मैंने, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो इसमें क्या है मुझे कलर सेपरेट करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इसको सेलेक्ट रखते हुए अभी इफेक्ट में आता हूँ। इफेक्ट में आके आपको क्या करना है एडजस्टमेंट में आना है। इधर आके इधर चैनल मिक्सर करके है इसमें आता हूँ। इसमें आने के बाद आपको क्या करना है, इधर देखो कलर मोड हमारा क्या है सी एम आई के है, और आउटपुट चैनल हमको क्या चाहिए अभी सयान चाहिए, तो सयान सेलेक्ट करता हूँ। देखो अभी इधर आपको क्या है सयान हंड्रेड परसेंट आपको दिखा रहा है। सो अभी इसको क्या है ओके बोल देता हूँ मैं, तो सयान कलर है। इसी तरह क्या है इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके फिर से इफेक्ट में आना है, एडजस्टमेंट में आना है, आके इधर क्या है चैनल मिक्सर में आता हूँ। आने के बाद आपको क्या करना है मजेंटा लेना है, फिर से आप इसको ओके बोल दो। इसी तरह क्या है अभी येलो में आता हूँ, इफेक्ट में आके एडजस्टमेंट में आके चैनल में आना है। सो अभी इसमें आपको क्या करना है येलो लेना है। अभी इसको ओके बोलता हूँ तो येलो शेड आ गया। अभी अभी इसमें आता हूँ, इसको क्या है ब्लैक करना है मुझे। इफेक्ट में आके इधर क्या है चैनल मिक्सर में आता हूँ। आने के बाद आपको क्या करना है, अभी देखो इधर ये तो सी एम आई के है, अभी इसको क्या है ब्लैक कर लेता हूँ, करके इसको ओके बोल देता हूँ।
अभी देखो इसमें क्या है, ये सब चारों कलर्स सेपरेट हो गए। अभी अभी इस, इसको सेलेक्ट करता हूँ मैं, इसको सेलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर आता हूँ, ये क्या है इफेक्ट में आता हूँ, इफेक्ट में आके इधर क्या है पॉइंटलाइजर करके है, इसमें आता हूँ। तो देखो भी ऐसे एक डॉकर आ गया। अभी अभी इस डॉकर में क्या है, इधर डेंसिटी है, समझो भी इस डेंसिटी को क्या है एक सेवेंटी रखता हूँ, इसको सेवेंटी रखा है मैंने, और इसका स्केल है वन है, और जो स्क्रीन का जो एंगल है, अभी देखो ये क्या है सयान है, सो सयान कलर के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, स्क्रीन का एंगल एक फिफ्टीन रखता हूँ। ये क्या है लिमिट कलर्स है, इसको मैंने अभी सिक्सटीन रखा है, इसको मैक्सिमम आप टू फिफ्टी सिक्स तक रख सकते हैं, लेकिन इधर क्या है मैंने सिक्सटीन रखा है। और इसमें आपको क्या करना है, जो मेथड है इसको आपको ये क्या है साइज मॉड्यूलेशन करके है, इसको एक्टिव रखता हूँ मैं। इसको रखने के बाद अभी मैं इसको क्या करता हूँ, अप्लाई बोलता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है अप्लाई हो गया। जैसे अभी इधर देखो ऐसे डॉट्स में आ जाता है, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है इसी तरह क्या है मजेंटा में आता हूँ, मजेंटा में क्या है एंगल चेंज करता हूँ मैं, सेवेंटी फाइव रखता हूँ, सेवेंटी फाइव रख के इसको अप्लाई करना है। तो देखो अभी ये क्या है सेवेंटी फाइव डिग्री इसका एंगल आ गया। अभी अभी सेम इसी तरह क्या है येलो में आता हूँ, येलो के लिए आपको क्या करना है जीरो रखना है, जीरो यानी जो एज इट इज आ जाता है वो। सो अभी देखो ऐसा आ गया। सो ये समझ में आ रहा है आपको। अभी मैं क्या करता हूँ इधर ब्लैक में आता हूँ, ब्लैक में आपको क्या करना है फोर्टी फाइव डिग्री रखता हूँ, रख के इसको अप्लाई बोल दिया मैंने। सो अभी देखो ऐसा आ गया है। सो अभी मैं क्या करता हूँ इन सब का कलर भी थोड़ा चेंज करता हूँ। अभी इसको देखो ये क्या है, ये सिलेक्टेड है, अभी इसको क्या है सैन कलर देता हूँ, और इसको क्या है एक मजेंटा कलर दिया मैंने, और इसको क्या है एक येलो शेड देता हूँ, और इसको ये तो ऑलरेडी ब्लैक है। सो अभी देखो ये जो डॉकर है इस डॉकर को क्लोज कर देता हूँ। सो अभी देखो इन दोनों को ऐसे सेलेक्ट करता हूँ मैं, ऐसे सेलेक्ट किया, ये जो कलर सेपरेशन के लिए जो मैंने बॉक्स रखा है इसको भी सिलेक्ट किया मैंने। अभी इसका जो लेफ्ट टॉप जो नोड है इसको होल्ड करके इसके ऊपर लाके इधर छोड़ता हूँ मैं। सो देखो भी इसके ऊपर छोड़ दिया मैंने, तो इसको एक बार जूम करके आप देख लेना। तो देखो भी ये क्या हुआ है, अभी देखो ये डॉट अभी सयान के ऊपर मजेंटा डॉट है, लेकिन देखो कलर मिक्स नहीं हुआ है, उसके ऊपर कलर लगा है। जैसे समझो अभी आप प्रिंटिंग करते वक्त आप क्या है ऑप्क्यू कलर्स आप यूज करेंगे तो क्या होता है ऐसे प्रिंट होता है, इसमें मिक्स होके एक रिजल्ट आना चाहिए। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इसको एक बार अंडू कर लो, अंडू करता हूँ, कंट्रोल जेड बोलने से देखो अंडू हो गया। अभी मैं क्या करता हूँ इसको सिलेक्ट रखते हुए इसको अभी मैं क्या करता हूँ इधर ट्रांसपेरेंसी टूल लेता हूँ, ट्रांसपेरेंसी लेके अभी देखो ये क्या है ट्रांसपेरेंसी टूल है, इसको लेते हुए अभी उसका जो मोड है इसको क्या है मल्टीप्लाई करता हूँ। हाँ, उसी तरह क्या है इसको भी सिलेक्ट करता हूँ, इन सबको आप सिलेक्ट करो। अभी देखो शिफ्ट के साथ इन सबको सिलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ ट्रांसपेरेंसी टूल लेके इसको क्या है मल्टीप्लाई करता हूँ इधर। सो मल्टीप्लाई हो गया। अभी उसी तरह क्या है अभी मैं क्या करता हूँ फिर से इन दोनों को ऐसे सिलेक्ट करो आप ड्रैग करके, यानी ये जो सेपरेशन का जो पॉइंट है ये भी सिलेक्ट है।
अभी इस नोड को सिलेक्ट करके इसके ऊपर लाता हूँ तो देखो अभी जैसे इधर स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। अभी देखो इस पोर्शन को थोड़ा जूम करता हूँ मैं। सो देखो अभी इसको इधर जूम कर रहा हूँ तो देखो जो सयान और मजंटा जहाँ पे ओवरलैप हुआ है उधर कलर का रिजल्ट थोड़ा अलग है। अगर इसमें आप प्रोसेस कलर को यूज़ करेंगे तो जो दो कलर मिक्स होने के बाद जो रिजल्ट आता है वो रिजल्ट आपको क्या है मिल जाता है। ये आपको समझ में आ रहा है। देखो अभी ऐसे मिक्स हुआ है। अभी मैं इसको जूम आउट कर लेता हूँ। इसी तरह क्या करना है आपको, सब चैनल्स को एक के ऊपर ऐसे लाना है। तो अभी देखो इसको क्या है, इन दोनों को भी ऐसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ मैं, इसको भी ग्रुप कर लेता हूँ। ग्रुप करके अभी इसको सेलेक्ट रखते हुए ये जो येलो डॉट है इसको क्या है इधर लाके जैसे इधर स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। उसी तरह क्या है अभी ब्लैक लेता हूँ, इसको सेलेक्ट करो आप, जो लेफ्ट टॉप नोड है इसको होल्ड करके ऐसे लाना है। अभी येलो के बॉटम में इसको स्नैप होने के बाद क्लिक छोड़ देता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है, इसको थोड़ा जूम करके देखेंगे अभी। सो देखो ये कलर क्या है ऐसे मिक्स हुआ है। सो देखो अभी ये समझ में आ रहा है आपको, ऐसे कलर मिक्स होता है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको जूम आउट कर लेता हूँ। अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ तो ग्रुप हुआ है। ग्रुप करने के बाद अभी इसको क्या है पी बोलता हूँ। अभी देखो ये क्या है पेज के सेंटर में है। अभी देखो इसमें क्या है सयान मजेंटा येलो और ब्लैक जो है इसमें लेटर भी टाइप करके रखता हूँ मैं। इसको अभी क्या है सी एम वाई के करके टाइप किया मैंने। टाइप करने के बाद अभी के लिए क्या है इसको थोड़ा बोल्ड फॉन्ट लेता हूँ मैं। सो इधर देखो थोड़ा बोल्ड फॉन्ट लिया मैंने। अभी इसको थोड़ा छोटा भी कर लेता हूँ। छोटा करके आपको क्या करना है, कंट्रोल के बोलना है तो ब्रेक होता है। अभी देखो इस इमेज को सिलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ, ऑब्जेक्ट में आके अनग्रुप ऑल बोलता हूँ। अनग्रुप ऑल किया मैंने तो सब अनग्रुप हो गया अभी। सो अभी क्या है सी को सिलेक्ट करके इसको सिलेक्ट करता हूँ, ई और सी बोलो वापस सेंटर आ गया। मजेंटा और एम और मजेंटा को सिलेक्ट करके ई और सी बोलो। इसी तरह क्या है वाई को भी क्या है इसे सिलेक्ट करके ई और सी बोलता हूँ, और ब्लैक को भी क्या है इसे सेंटर कर लेना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, जो ब्लैक जो लेटर है और येलो और मजेंटा और सयान को, ये जो भी लेटर्स है सबको सिलेक्ट करके वाइट कर लेता हूँ। सो इससे क्या होता है, आपको कौन सा फिल्म कौन सा कलर का है वो समझ में आता है। अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलो आप, तो ग्रुप हुआ है। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फाइल में आके आपको क्या करना है, इधर प्रिंट प्रीव्यू में आता हूँ। प्रिंट प्रीव्यू में आने के बाद अभी देखो इधर क्या है, आपको इसको एनेबल करना है। एनेबल कलर सेपरेशन में आता हूँ तो देखो अभी ये क्या है, सयान कलर आपको दिखा रहा है, सी दिखा रहा है इधर आपको, और इधर क्या है मजेंटा है, यम आ रहा है। इस तरह क्या है आप इसको सेपरेट करके आप क्या है प्रिंट आउट लेके आप क्या है स्क्रीन प्रिंटिंग में यूज कर सकते हैं। और जो भी इधर जो डॉट आ रहा है वो सब क्या आ रहा है, ऐसे वेक्टर में आ रहा है। एक बार फिर से आपको क्या है थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। अभी इधर देखो जो भी डॉट आपका ये बन रहा है सब वेक्टर में है। सो ये आपको समझ में आ गया। अगर समझो ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।